हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं जिसमें बिजली विभाग की विभिन समस्याओं के जल्द समाधान करवाने की मांग रखी गई जिला कलेक्टर के नाम उपतेसिलदार को मौके पर ही ग्यापन देकर जल्द समाधान करवाने की मांग रखी और किसानों को खाद भी समय पर मिले इसके लिए ठोस कदम उठाने की मांग रखी गई साथ ही उक समस्या का समधान साथ दिन में नहीं होने पर किसानों ने फिर से आंदोलन की चेताव नी दी इस दोरान पूरु मंत्री ओडाराम देवासी, जिला प्रमुक अरजुन राम पुरोहित, प्रधान हंस्मुक बेगवाल, पूर्व जिला अद्यक्ष व जिला परिशा सदसे, लुंबा राम चौधरी फुंगनी, सरपंच नेन सिंग राज पुरोहित, किसान नेता पन्ने सिं अतिक रावल, अभै सिंग सवराटा, पूर्वसर पंच तगाराम मेगवाल, मान सिंग, सिल्दर, राजेंदर सिंग, रोडा खेडा, चंगनलाल माली, रागाराम बग, हिदाराम, पुरनपुरी, गोसवा में समेच सेक्डों किसान मौजूद रहे इस्थानी इस्थरगी बिजली समंदिस समस्याओं को लेकर, किसानों बिजली भाग के अधिकारियों की बीच वारता हुई, जिसमें तीन दिन में निस्तारन करने का आश्वासन दिया साथ 6 घंटे किसानों को बिजली देने वा अन्य मांग को उच्च अधिकारियों का अवगत करवाने की बात कही साथ ही मोके से ही पूर्वराज्य मंत्री वजिला प्रमुक ने किसानों की विबिन समस्याओं को लेकर, प्रशासन वविभाग के अधिकारियों से फोन पर बात करके जल समाधान करवाने की मांग रखी जागरुक टीवी के लिए वल्दरा कालंद्री से सुरेश जुगनु की रिपोर्ट